ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके अचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रोव सादर जैसी कृष्ण हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारे धर्मेंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यह राशिफले 29 नवंबर 2024 शुक्रवार का दिन है मार्गशिश महा के कृष्ण बख्ष की त्रयो दशी है रात्री व्यापिनी चतुर दशी होने से इस दिन शुव रात्री का महा परव रहेगा शुव चतुर दशी का अवरत इसी दिन करना चाहिए स्वाती नामक नक्षत्र होगा और तुला राशि में चंद्रमा विराजित रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिशा में होंगे इसलिए पश्चिम दिशा की यात्रा करना नुकसान दायक सिद्ध होगा यदि किसी कारण वस पश्चिम दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो दही अत्वा जवखा करके यात्रा का शुभारंब कर सकते हैं राहुकाल जो की सुभा साड़े दस बजे से लेके दो पार बारा बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुभिया मांगलिक कारिक्रम आपको संपादित नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्णए आप अपने क्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जोकी व्रश्चिक राशी में वहीं चंद्रमा तुला राशी में मंगल ग्रह करक राशी में बुद्ध ग्रह व्रश्चिक राशी में देव गुरु व्रहस्पती जोकी व्रश्चिक राशी में कुंबराशी में राहुग्रा मीन राशी में तथा केतु ग्रह कन्या राशी में विराजित रहेंगे इस दैनिक ग्रह गोचर के अनुसार इस ग्रह स्थिती के अनुसार व्रशाप कर्क कन्या व्रश्चिक मकर एवं मीन ये छे राशियां सबसेरीक भागिशा लेने वाली है क तथा सूर्यास्त शाम को पांच बच के तीस मिनिट पर होगा। शुब मोहुर्त की अगर हम बात करें तो शुक्रवार का दिन है और शुक्रवार के दिन जो सबसे पहला चोगडिया रहेगा। वो सुबह चे बज़े से लेके साड़े साथ बज़े तक चर का चोगडिया। उसके बाद सुबह साड़े साथ से नो बज़े तक लाब का चोगडिया। चोगड़े रहेगा इस दोरान यदि आप कोई भी शुबकारी करेंगे मांगली कारी करेंगे नया काम करेंगे तो आपको अधिक से अधिक फाइदे कासे योग निर्मित हो सकता है अब हम आपको मेश से ले करके मीन सभी 12 राशी वालों का देनिक राशी फल बताने जा रहे ह हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अंत तक देखेगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दीजिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेस रासी की कोई पुराना विवाद यदि चल रहा है तो आपसी सूजबूच से हल हो जाएगा जिससे रिष्टे दोबारा मधूर हो जाएंगे अपनी पिछली गलतियों से सीख लेकर के वर्तमान को सुधार ने हेतु मनन करे और अपनी योजनाओं को क्रियानवित करे जल्दबाजी में कोई भी निर्णे न ले तथा पुरानी गलतियों को बिलकुल भी न दोराएं किसी प्रकार का जूटा आरोप प्रत्यारोप आपके उपर लग सकता है अंजान व्यक्तियों के सलापर ध्यान ने देकर अपनी बनाई हुई नीतियों पर ही आपको काम करना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप हनुमान जी के मंदिर में कोई भी लाल फूल चड़ा देंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं व्रशवराशी की किसी विशिष्ठ कारी को पूरा करने में आपकी मेहनत आज कामियाब होगी जैसे घर और समाज में आपका योगदान रहेगा आपके काम की तारीफ और आपको मांच सम्मान भी मिलेगा आपके आत्म इश्वास और स्वाभी मान में इзधाफा होगा परन्तु अत्य आत्म इश्वास के कारण अपना कुछ नुकसान आप कर सकते हैं इसलिए इस प्रकार के कारियों से आपको बचना चाहिए उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में सफेद फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की आज कुछ समय आप अपनी रुची संभन्धी कारियों में व्यतित करेंगे जैसे आप मनसिक वर शारीरी ग्रूप से काफी हट तक अपने आपको उर्जावान महसूस करेंगे किसी खास उपलब्धी को हासिल करने में आप सक्षम रहेंगे कुछ समय समाजिक गतिविधियों में आपका व्यतित होगा कोई ऐसा समाचार आपको मिलेगा जिससे मन में नकारात्मक विचार कुछ समय के लिए उत्पन होगे लेकिन बाद में सब कुछ ठीक ठाक हो जाएगा उपाई के रूप में गणेश जी को यदि आप दूर्वा चड़ा देंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आपकी विनम्रत तथा सहयोगी स्वभाव दूसरों के लिए मिसाल बनेगा तथा घर और आसपास के वातावरन में आपकी तारीफ और मान सम्मान जैसे इस्तिती रहेगी पडोसियों के साथ चल रहा कोई पुराना मदभेद दूर करने के लिए उत्तम समय है कभी कभी ऐसा लगेगा कि आपके स्वभाव की वज़े से लोग आपको उपयोग कर रहे हैं इसलिए किसी की मदट करने से पहले उसकी मनशा को समझना अती अवश्यक होगा वरन्या लोगों की बातों में आकर आप अपना नुकसान भी कर सकते हैं उपाई के रूप में यदि आप दही में शकर मिला करके संकर भगवान के मंदिर में दान करेंगे तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागशाली अंक तीन होगा भागशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की भविश्य संबंधी फैसलों को लेने के लिए आज बहुती उत्तम दिन है किसी अंजान व्यक्ति से अचानक मुलाकात आपके भाग्योदाई संबंधी द्वार खोल सकती है योवर्ग अपनी किसी दुविधा के दूर होने से राहत महसूस करेंगे परंतु उत्तेजना और क्रोध के सभाव से आपको बचना चाहिए उपाई के रूप में मसूर की दाल और गुड गाई को खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भाग्यिशाली अंक पांच होगा भाग्यिशाली रंग आपका क्रीम होगा अब हम बात करते हैं कन्या राशी की किसी भी परिस्तिती में अपने आत्मिश्वास वा आत्मबल को कमजोर न होने दे इस समय तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे और भाग्य आपका सायोग करेगा परिस्तितियों अनुकूल है इसका भरपूर उपियोग आपको करना चाहिए संतान पक्ष की चिंता रहेगी विध्यार्तियों को अपनी किसी विशेस कारी में सफलता प्राप्त होगी उपाई के रूप में यदिया भगवान गनेश जी के मंदिर में सफेद रंग का कोई भी फूल चड़ा देंगे तो आपका दिन शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज परिवार संबंदित कुछ महत्वपूर्ण निरनाय आपको करने पड़ेंगे जो कि बहुत ही सकारत्मक परिणाम आपको देंगे किसी खास व्यक्ति से मुलाकार लाबदायक सिद्ध होगी आपके रुके वे काम पूरे हो जाएंगे दिन भर कुछ व्यार्थ के कारियों में आप व्यस्त रहेंगे जिसकी वजह से थकान वचिर्चड़हट आप महसूस करेंगे किसी को भी पैसा उधार देते समय चानबीन अवस्य करें क्योंकि वापसी के जंभावना बहुती मुस्किल रग रही है इसलिए उधार पैसा देते समय बहुती साउधानी बरतनी की आउशक्ता होगी उपाई के रूप में भोजन के बाद एक लोंग इलाईची खाना आपके लिए शुपफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं वरश्चिक रासी की आप अपनी कारी संबंदी युजनाओं को आज बहतरीन तरीके से बना पाएंगे किसी प्रभावशाली व्यक्ती से मुलाकात आपको एक नई दिशा प्रदान करेगी पेत्रिक संबंदी मामलों को सुलजाने के लिए दिन बहुत ही शुब है पैसो का लेंदेन इस्तिगित रखे क्योंकि इसकी वज़े से संबंदों में दरार उत्पन न हो सकती है घर के किसी सदस्य के स्वास्तु को लेकर चिंता रहेगी और कुछ महत्वपूर्ण काम इस्तिगित आपको करने पर सकते हैं नय जन संपर्क आपके लिए फाइद्यमन साबित होंगे उपाई के रूप में भोजन के बाद यदि आप कोई भी मीठी वस्तु खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की आज भागिशाली की बजाए चतुराई और विवेक से काम लेना परिस्टित्यों को आपके पक्ष में करेगा बच्चों की किलकारी संबंदि शुब सूचना मिलने से परिवार में उत्सव भरा माहोल रहेगा किसी अटके हुए काम को पूरा करने के लिए उचित दिन है अपनी योजनाओं को क्रियानवित करने से पहले उसके सभी पहलूओं पर भली भाती विचार करे बहतर होगा कि किसी अन्य व्यक्ति की सला अवश्य ले रूपिय पेसे के मामलों में किसी पर भी विश्वास न करके स्वयम ही अपने कारियों को निप्टाने का प्रयास करे और उपाई के रूप में पक्षियों को छट के उपर दाना डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आपके साथ कुछ ऐसी इस्तिती घटि थोलने के वाली है जिससे आपको लगेगा कि इसी देवी शक्ती या इश्वर का भरपूर आशिरवाद आपके साथ है अपनी प्रतिभाओं को पहचाने तथा पूरी उर्जा के साथ अपनी दन चरिया वक कारी प्रनाली पर ध्यान केंद्रित रखे भूमी भवन वाहन संबंधी खरियोत फरिक्त में अपना समय अधिक्तम व्यतित होगा उस संबंध में दस्तावेज भली भांती आपको चेक करना चाहिए पैसो के लेंदेन में भी साउधानी बरतने की अउशक्ता होगी और उपाई के रूप में भगवान विश्णू जी के मंदिर में चने की दाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कुम्पराशी की अचानक ही नजदी की रिस्तोदारों के आगमन से घर में खुशी का वाटवरन रहेगा किसी विशेस मुद्दे पर विचार विमर्श होगा युवावों को अपनी किसी दुविधा के दूर होने से राहत मिलेगी और भविश्य संबन्री फैसलों को लेने के लिए उनके अंदर हिम्मत आएगी कभी-कभी आपका शंकालू सुभाव आपके बंते कारियों में रुकावट उत्पन न कर सकता है इसलिए ऐसे सुभाव से आपको बचना चाहिए तनावपूर्ण सिती भी बनेगी लेकिन आपको धैरे और शंती से सभी कारिय आपको करना चाहिए उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप गुड़ खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज गरह की स्थितियां पूर्ण तह आपके पक्ष में है काफी लंबे समय से चली आ रही किसी परेशानी से आपको निजात मिलेगी अब अपने आपको तनाव मुक्त महसूस करेंगे और अपने व्यक्तिकत कारियों पर आपको ध्यान देना चाहिए आर्थिक मामलों के लिए ठोस नर्णे लाब दायक सिद्ध होंगे उपाई के रूप में यदि आप अपने मस्तक पर लाल कुमकुम का तिलक लगाएंगे तो आपका देन शुफल्दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा तो मित्रो या बारा राश्ची का देनिक राश्ची फल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्का लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जाई सीक्रश्न सादर धन्यवाद